लब रोएं वेलकम टो दो निए पिसोड़ों चितन स्लाइप तो फाइनली आज हम आचुके अंबोरा जो की हमारे आगे में मंदिर अभी तो उपर जाते है और आपको दिखाते है अभी तो हम नीचे मेंगे और बारिश का मौसमें इसलिए हम हम है हजार हु की कमी जरा है थर चीज कास है अःगुह क्याैं कॉम्रे सुच ही टौर अब है सुच का है अच्याव था है जुगिह कू कू है अच्याए आगी बच्चार हैaza कॉ तो फाइनली अभी हम मंदिर में पोचे कर हमारे पिछे में मंदिर और यह पर बहुत ही ज्यादा थे जावा चाहते ही और यहां पर बन रहा है एक सीलिंग सीलिंग बोल सकते हैं मतलब इन नदी के उपर से जैसे मुंबई में वैसा बन रहा है और यह मंदिर और यहां पर इन पाच नदियों का संगम में जो कि मुझे नहीं पतक आप है आई तिंग इधर है तो यहां पर पीछे पर कोल्ला सूर का गड़ जो कि वह वहां पर जहां पर जाना पॉसिबल ने पहले था और यहां पर एक इकड़ून आले है एक आले है एक त्या कोंटे तुने एक एक इकड़ून आनी एक तिकड़ून पाच एक इहां से एक इहां से एक इकड़ून यह वाली तीन यह वाली चार और उदर से आरे एक पाच जो यह ब्रीज हो डारेक बंडारा बंडारा तो बस अब हमारा यहां पर दर्शन हो चुका है अब हम नीचे जाने के तहरे में वह रहा का तो बहुत ही ज़ादा प्रेशर है अब होती ज़ाद है आपर तो अब हम यह से जा रहे हैं तो बस अब हम यह से जा रहे हैं निचे और हमारा दर्शन हो चुका है तो यहां पर जो पाच नदी का संगा में पीछे में मतलब इंफोर्मेशन दिये तो आप जरूर मतलब थाम कर मतलब यह फिर स्क्रीन रण निकाल के पढ़ना क्योंकि वहां पर दिया है पाच नदी कौनसी कौनसी है तो बस अब यहां पर गुंते हैं यहां पर दो तिन चंबो रहा मतलब बहुत ही बड़ी आता उपर से पांच नदोद्यों का संगम मिर लाता और यहां पर जो सीलिंग के जो पीछे में जो तो बन रहा है जब बन जाएंगा तो बहुत ही बढ़िया देखेंगा जैसे राम जुला है वैसे इस इस कंस्ट्रूक्शन है लेकिन और इकड़े पूटा का डिकड़े बस तो गायस से नजारे तो बहुत ही पहरे पहरे मतलब नदियों का संगम और बहुत बड़ी नदी तो यहां पर पहले जाने के लिए रस्ता था मतलब और वहां पर कुल्ला सुर्का गड़ और यहां पर बाबा साय का मतलब कुछ तो भी था जो कि अब भी पूरा तोट चुके है कि अदिक सुपड़ सुपज का मतलब खिए